नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हो? तो दोस्तों एलपी और Technician की फॉर्म तो है फिलअप की जा चुकी है और इसके रिगार्डिंग जो है आरटीआई भी डाले जा रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने आरटीआई डाला है दोस्तों। तो मैंने भी आरटीआई डाला था एक मुंबई में दोस्तों और एक बिलासपुर में, ठीक है। मुंबई का तो रिप्लाई दोस्तों एलपी का आ चुका था, लेकिन Technician का उसको आरआरबी सिकंदराबाद में फॉरवर्ड किया गया, जो अभी तक उसका रिप्लाई प्राप्त नहीं हुआ है कि कितने फॉर्म जो है Technician में भरे गए हैं आरआरबी भर्ती बोर्ड मुंबई में। तो दोस्तों कहने का मतलब है कि जो rti reply मैंने बिलासपुर में भी डाला था, ALP और Technician में कितने फॉर्म डाले गए हैं, क्योंकि दोस्तों आप लोग को पता ही है कि वहाँ पर ज़्यादा वैकेंसी थी ALP में, Technician में। तो मैं जानने की कोशिश कर रहा था कि कितने एक्चुअल फॉर्म जो है वहाँ पे भरे जा चुके हैं। लेकिन दोस्तों जो rti reply में आया है वो थोड़ा चौंकाने वाली बात है और वो आपको मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये आरटीआई का ऑफिशियल साइट है और मैंने यहाँ पर जो अप्लाई किया था उसका ये रजिस्ट्रेशन नंबर है, आप देख सकते हैं, नाम भी देख सकते हैं। और यहाँ पे रिसीव डेट कब हुआ था दोस्तों, मैंने 6/5/2024 को लगाया था, ठीक है। और अथॉरिटी Rrb bilaspur, ठीक है। तो स्टेटस देखिए रिक्वेस्ट डिस्पोज्ड ऑफ है और ये जो रिप्लाई आया दोस्तों डेट ऑफ एक्शन है वो 13/5/2024 का है। तो दोस्तों इसमें क्या रिप्लाई आया है ये आप देख सकते हैं, पीडीएफ इसमें रिप्लाई आया है जो आपको मैं दिखाने वाला हूँ कि उन्होंने इसके रिगार्डिंग क्या कहा है कि कितने फॉर्म भरे गए हैं ALP या Technician में, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं railway भर्ती बोर्ड बिलासपुर से ये रिप्लाई आया है और इसमें जो मैंने मांगा था उसका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर है, 6/5 को मैंने लगाया था जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया। और यहाँ पर क्या जो सूचना है वो इस प्रकार है, दिया गया है जो उनके द्वारा। तो देखिए सबसे पहले क्या कहा गया है, एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर दो दो हज़ार चौबीस Technician और सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर एक दो हज़ार चौबीस एल पी के तहत भर्ती संबंधित सभी प्रक्रियाएं प्रक्रियाधीन है। अतः उपर्युक्त अधिसूचना के तहत अधिसूचित सभी रिक्त पदों के खिलाफ भर्ती हेतु उम्मीदवारों द्वारा भरे जाने वाले आवेदन पत्र संबंधित डाटा वर्तमान में इस कार्यालय के कार्यालयीन दस्तावेजों, अभिलेखों एवं फाइलों में उपलब्ध नहीं है। दोस्तों ये रिप्लाई दिया गया है rrb bilaspur के द्वारा, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर उन्होंने कहा है कि जो भी आपने मांगा है सूचना वो जो है हमारे कार्यालय के फाइलों में, दस्तावेजों में उपलब्ध नहीं है। तो दोस्तों ये कैसे हो सकता है? जैसे कि मैंने आरआरबी मुंबई में लगाया था तो यहाँ पर रिप्लाई तो आ चुका था, क्योंकि ये ऑनलाइन है तो डेटा तो निकल के आ ही सकता है दोस्तों, लेकिन उन्होंने ऐसा कह के मतलब इनकार किया है कि अभी यहाँ पे डाटा उपलब्ध नहीं है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसमें पता नहीं चल पाया कि टोटल फॉर्म जो है ओरिजिनल रिसीव्ड RRB Bilaspur में Technician और एलपी का कितना हुआ है, ये बिल्कुल पता नहीं चल पाया। शायद दोस्तों बाद में आरटीआई कोई लगाएगा तो उसका रिप्लाई आ सकता है, लेकिन फिलहाल दोस्तों यहाँ पर रिप्लाई नहीं दिया गया है उनके द्वारा। तो आगे मैं अपील कर सकता हूँ दोस्तों, लेकिन फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि जब उन्होंने ही कह दिया तो आगे अपील करने का कोई मतलब नहीं रह जाता। आप देखें कि आरआरबी जम्मू बोर्ड ने भी रिप्लाई नहीं दिया है, जैसा कि मैं और किसी का भी आरटीआई देख रहा था तो बहुत सारे बोर्ड जो है रिप्लाई नहीं दे रहे, कुछ बोर्ड जो है वो रिप्लाई दे रहे हैं, जैसे आरआरबी मुंबई है, अहमदाबाद है, सिलीगुड़ी है, तो ये सब जो है रिप्लाई दे रहे हैं, लेकिन बहुत सारे बोर्ड रिप्लाई नहीं दे रहे हैं। क्या कारण है ये पता नहीं है, वो तो वही जानते होंगे। शायद हो सकता है कि ज़्यादा ज़्यादा जहाँ वैकेंसी हो वहाँ पे डेटा प्रोसेसिंग में टाइम लगता है दोस्तों, तो इसकी वजह से जो है वो रिप्लाई नहीं दे पा रहे हैं। कुछ भी कारण हो सकता है दोस्तों। फिलहाल जो एक्सपेक्टेड है, जो भी फॉर्म संख्या के हिसाब से या जो भी है फॉर्म फिलअप हुआ है, जैसा कि पहले के कई वीडियो में यूट्यूब में बताया भी गया है कि इतने फॉर्म बिलासपुर में गए हैं, जो भी है Technician को हो या एलपी के, तो उसके अकॉर्डिंग ही मान के चलिए। लेकिन दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा, ये तो एक फॉर्म की संख्या पता चलती है कि कितने फॉर्म डाले गए हैं, उससे अनुमान लगता है कि वहाँ पर कितनी जो है फाइट रहने वाली है, पर सीट फाइट रहने वाली है, वो वहाँ पे पता चलता। लेकिन दोस्तों इससे पता तो नहीं चल पाया, जो आपको पहले से जो भी जानकारी मालूम है उसी के आधार पर आप अपनी तैयारी को जारी रखें, मेहनत करिए। अगर सफलता मिलनी होगी तो मिल ही जाएगी, क्योंकि आपको दोस्तों एक एक सीट का ही जो है वो चाहिए, आपको एक ही सीट चाहिए, क्योंकि आपको अगर लेनी है जॉब तो मेहनत तो करनी ही होगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी। फिर भी दोस्तों अगर किसी तरह अन्य जानकारी से संबंधित मुझे फ्यूचर में प्राप्त होती है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा ऐसे ही अपडेट के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।